नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास redmi note 11 है या फिर 11 pro है तो यहाँ पे आप notification icon कैसे हाइड कर सकते हैं स्टेटस बार से या फिर कैसे शो कर सकते हैं, तो दोनों चीज़ें यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ। तो notification icon तो आपको पता ही होंगे कि ये जो नोटिफिकेशन आ रहे हैं, अलार्म है, सेटिंग है और अपडेट है, तो ये आइकन शो होते हैं। तो इसको हाइड या फिर शो करने के लिए चले जाएंगे आप सेटिंग पे और इसके बाद यहाँ पे आपको डिस्प्ले पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, सॉरी डिस्प्ले पे नहीं जाना है, अभी आपको always on display lock screen पे क्लिक करना है और इसके बाद आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर में। तो स्टेटस बार है, इस पे आप क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे शो notification icon है, तो इसको आप बंद कर देंगे तो ये हाइड हो जाएगा, शो नहीं हो रहा, और ऑन कर देंगे तो ये शो होने लग जाएगा। आपको मैं क्लोज़ करके दिखा देती हूँ, देख सकते हैं इसको बंद करने के साथ ऐसे हाइड या फिर शो कर सकते हैं। और इसके नीचे और भी सेटिंग्स हैं, जैसे कि इंटरनेट की स्पीड यहाँ पे आप शो कर सकते हैं और हटा सकते हैं, ठीक है। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।